आप सभी को मेरा सुप्रभान, मेरा नाम अर्शना खरे है, मैं आपकी हिंदी सिक्ष का हूँ आज मैं आपको हिंदी व्याकरण का पाथ दो, वण विचार, उसके बारे में बताएंगे तो देखिए जैसा कि आपको पाट के नाम से समझ में आ गया होगा वर्ण विचार यानि वर्ण पर विचार करना वर्ण के आकार और बनाने का तरीका बनावट आकार उचारन इन पर विचार करना ठीक है तो सबसे पहले हम ये जालेंगे कि वर्ण है क्या भार्षा कि वह छो से छोटी धनी जिसके टुकड़े नहीं किये जा सकते वर्ण कहलाते हैं वर्ण का दूसरा नाम अक्षर है वर्ण का दूसरा नाम अक्षर है अब इसके बाद है वर्ण माला किसे कहते हैं वर्णों के व्यवस्थित समू या वर्णों के लिखे गए क्रमबद समू को हम वर्ण माला कहते हैं अब देखिए हमको पता है कि हमारे वामन बर्ण माला में वामन बर्ण होते हैं मतलब कहना चाहिए आसले कि जितने भी वर्ण है वो हमारे वर्ण माला के अंतरगत आते हैं तो अगर हम आके बाद का लिख दे का के बाद टा लिख दे टा के बाद ना लिख दे न नहीं क्योंकि वो क्रम से लिखा हुआ नहीं है इसलिए हम उसको yarn MALA भूर्ण माला क्या है रीषी का ये ओ और असले की पूरा ग्या तक मतलब छोटा आसले की ज्याग्यानी तक पूरा क्रम से लिखना ये वर्ण माला कहलाता है क्लिар हो गये आपको, ऐसा नहीं है कि वर्ण माला में, आपने 52 वर्ण तो लिखे दिये, आगे पीछे उपर रीचे। वो गलत हो जाएगा, क्योंकि वर्णों के क्रम बद समूपों को हम वर्ण माला कहते हैं क्रम से लिखे हुए समूपों को वर्ण माला कहा गया है। अब देखे वर्णों के भेद, वर्ण के तीन भेद हैं, स्वर, अयोगवाहा और व्यंजन, तो सबसे पहले अब हम जानते कि स्वर क्या है, तो देखे स्वर उन वर्णों को कहते हैं जिनका उचारन करते समय, किसी अनवर्ण की शाहता की आवशकता नहीं होती, सरल तरीके से हम यह कह सकते हैं कि जो वर्ण स्वातंत्रे रूप से बोले जाते हैं उन्हें हम स्वर कहते हैं स्वरों का उचारन करते समय हवा मुख से बिना किसी रूप कावट के निकलती है तो स्वर की तीन परिफासा हैं जिन बर्णों के उचारन करते समय हवा मुख से बिना रुकावट के बाहर निकलती है उन्हें हम स्वर कहते हैं दूसरी परिभासा है जो बर्ण स्वतंत्रे रूप से बोले जाते हैं उन्हें हम स्वर कहते हैं या जो बर्ण को बोलने में उचारन करने में किसी अन्य बर्ण क सहायता की आउशकता नहीं होती उसे हम कहते हैं ठीके तीन परिभाश्या मेंने आपको बताई हैं अब सवर संख्या में 11 होते हैं है A A I O R E O R E A O O यह आपके कितने स्वर है? 11 हिंदी में आपके 11 स्वर माने गया है अब देखे इन स्वरों के भी भेध है स्वर के 3 भेध है सबसे पहला है रस्ट स्वर इस स्वर में वर्णों को बोलने में कम समय लगता है हरस्तो स्वर में वर्णों को बोले में कम समय लगता है जैसे आ, ई, उ, री ठीक है जिन स्वरों के उच्चारण में कम समय लगता है उसे हम हरस्तो स्वर बोलते हैं ये संख्या में चार होते हैं आ, ई, उ, री तो ये कौन से वर्णों कहलाएंगे हरस्तो स्वर ठीक है कौन से स्थे उं लिए ढूर तो के अचारर में फ़र्श रों के उचारर से डुगना समय लगता है उन्येंग किसवर कहते हैं ठीक है मतलब से बहुत सिंपल बहुत कम समय में बोला अब इसे दुगना समय जब लगे तो वह कहला अधिक आ आ, ई, उ, ए, ए, ओ, ओ, उ, इनको बोलने में दुगना समय लगा ना आ, ई, ई, उ, उ, ए, ए, ओ, ओ, आपको समझ में आ गया होगा उचारण के द्वारा कि जो रेस्सवर हैं आ, ई, उ, री इनमें कम समय लगता है इनको बोलने में दुगना समय लगता है इसलिए ये संख्या में साथ होते हैं इसलिए साथ रेस्सवरों के अपेच्छा तीगुना समय लगता है जैसे ओम, ओम में जो बीच में तीन बना हुआ है, वो हिंदी के तीन के जैसा, इसको लिखा जाता है, प्रुट स्वर को, ठीक है, यह अधिक तर संस्कित के शब्दों में ही प्रियोग किया जाता है, जैसे उच्चारन करिए ओम का, देखिए आपको कितना समय लगता है, ओम प्रुत सवर कहाती है, यह अधिक तर संस्कित में प्रियोग किया जाते हैं, भीदों में पहचानने के लिए हिंदी का, जैसे 3 होता वह वैसे मात्र आयवा लिखा जाता है है बलकि के लिए निश्चित चिन जोड़ दिये जाते इन उचिम को मात्रा कहा जाता है तो कि सिब कि लिए और य होता है बदल जाता है तो हमारी 11 स्वर में Chiara THIS स्व्र में wörtा की कोई मातरा नहीं होती है। इसलीए हमारे दस सव्रेगों की मातरा भी दी गई है। जब हम व तो हम व श्नों में मातरा के सुफ साथ मातरा लगाते हैं... तो मातरा इस्थान मातरां का प्रियोग करते हैं तो वो व्यंजन का रूप जो क्या होता है, परिवर्तित हो जाता है, बदल जाता है, जैसे का में आ की मातरा लगा दी, काला, की, किस, की, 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 कू, कु, कू, कू, कु, कृ, क्र, क्रपा, के, केला, के, कैसा, को, कोटा, कौ, कौवा, ठीके, तो हमारे दस दूरों की मातरा है हैं आक कोई मातरा नहीं होती है अब देखिए उ तथा बड़ा उकी मातर है सामानिता व्यंजन के नीचे लगती है परंतु रा के पेट में लगाई जाती है ऊपर बीच में ठीक है वैसे तो उकी मातरा जैसे पूर, सूरज, सुमन होगती है मगर जब हम रुपया या रूप लिखेंगे रा के साथ उकी मात्रा लगाते हैं तो रा के बीच में उकी मात्रा का प्रियोग होता है इसके बाद देखिए अयोगवा हिंदी वर्ण वाला के स्वरों के अंत और व्यंचनों के पहले अंग या चंदरबिंदी वाला अंग वा अहा ध्वनिया आती हैं अंग को अनुस्वार कहते हैं और चांदबिंदी वाले को जिसमें चंदरबिंदी लगाते हैं उसको चंदरबिंदु कहते हैं और आहा को हम व हो नहीं है इसलिए इन्हें अयोग वाह कहते हैं तिक अयोग वाह के बाद अनुस्वार देखिए जिस धनी का उचारन करने में हवा केबल नाक से बाहर आती है उसे हम क्या बोलते हैं अनुस्वार ठीक है आउस से और ध्यार के वर्ण जोंगोडी है लीर हो गया है यहा? आणुनासिग है जिने मुठ से भाएत भाएत मुठ और नागा वह दनकों आनुनाशिक कहलाती है इसमें स्वयर के उपर चंद्रबिंदी लिपी चिन ही लगाया जाता है जैसे आख अब देखे हम आख का उच्छारण कर रहे हैं तो आख से हवा जो है हमारी नाक और मुह दोनों से बहर निकल लेगा आप बोल के देखिएगा आख खासी इसमें हमारा नाक और मुह दोनों से हवा बाहर निकल रही है इसलिए क्या हो जाएगा आनुनाशिक वर निकल आएगा ठीके और अनुस्वार में केबल हवा नाक से निकलती जैसे कंगन तंत्र मंत्र तो यह आप प्रेटकल करके देखिएगा आपको समझ में आएगा ठीके तो इन बेंदी होती है जैसे अतहा के उचारन हो रहा है अंततहा पुन्ण प्रातहा हो रहा है तो जिनके पीछे दो बिंदु होती है वह किसर के कहलाता है लेर होगे आपको स्वर और आयोग बाह आपको समझ में आया अब देखिए इसके बाद है आपका व्यंजन अभी आम आ इनके तीन भेद होते हैं दीर्ट, खरसुस्वर, दीर्गिस्वर और पुलुत्स्वर एसके बाद हमने आपको आयोगबा में अनुस्वर विशर्ग वाय। इसके बाद आता है आपका व्यchyंजन व्युंजन कम कहते है मैं तो 15 1 प्रइभाशा जिन वर्णों का उच्चारन करते समय वायू रुकावट के साथ मुझ से बाहर निकलती उसे उनके इसपस्ट उच्चारन में स्वरों की सहायता लेनी परती उन्हें हम व्यंजन कहते हैं तो आपकी पुस्तक की होगी और सराल भासा में हम कहें कि जो वर्ण स्वतंत्र रूप से नहीं बोले जाते व्यंजन कहलाते हैं या जो वर्ण स्वर की सहायता से बोले जाते हैं उन्हें हम व्यंजन कहते हैं तीन तरीके की परिभाशा है सबसे पहले जो वर्ण स्वतंत्र रूप से नहीं बोले जाते उन्हें व्यंजन कहते हैं दूसरी परिभाशा है जिन वर को बोलने में स्वरकी सहायता ली जाती उन्हें हम व्यांजन कहते हैं ठीक है तो व्यांजन देखिए हमारे इसमें 35 बताए गये हैं तो कौन-कौन से हैं 35 वो भी देख लीजें का वर्ग में 5 आते हैं ते चा या घा या या टा वर्ग में 5 यह तो पच्चिस हो गये ठीक है फिर अंतस्त है यह आपको बता है यह आपके इस पर्ष इसके बाद देखिए चार आपके अंतस्ति वियंजन है यारा लावा फिर उसमें वियंजन चार है शा सह हा इसके बाद अत्रिक्ति वियंजन है ड़ और धा ठीक है इसको चारण करते समय हमारी जो जीब की नोख है वो तालू को छूती हुई जटके के साथ बाहर निकलती है यह दो हो गए इस तरीके से आप देखिए 25 और चार उन्नीस उन्नीस चार किता हो जाएगा 33 देतिस दो 35 ठीक है इस तरीके से आपके 35 जो है वो व्यंजन की संख्या दी गई है ठीक है अब देखिए हिंदी के वियंजन वर्णों में आवर्ण स्वताह रहता है स्वतंत्र जिसर के नीचे हलंत लगाते हैं तो वह बенно हमघ्र हम घ्योड़ देते हैं तब हैं आ दिक हमारा पूरा बन जाता है जैसे कहके नीचे हलंत दो भी हमारा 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 पूरा है मादध्र इसके साथ मेटween जब स्वररहित व्याजन लिखना हो, तो उसके नीचे हलंत चिन पर्योंग होता है, जैसे क्खघगघअदी अब देखें व्याजनों के भेद, व्याजन के तीन भेद हैं, पहला इसपर्स व्याजन, दूसरा अंतर्स्त व्याजन, तीसरा ऊस्मे व्याजन तो ispars avengen क्या है, जिन व्यनजनों का उचारन करते समय जीब, मुख कि किसी ना किसी भाग को ispars करती है, ispars यानि छूती है, ठीक है? उन्हें ispars avengen कहते हैं, जैसे का से मातक, वर्ण ispars avengen कहलाते हैं, यानि ispars avengen की संख्या 25 है, ठीक है? अब हम बोलते हैं क, तो देखें क जीप हमारी गले को चूती और तालू को चूती हमारे मुख से निकल रहे ना उच्परण तो यह क्या हो जाएगा इसपर्स व्यंजन इसपर्स यानी छोना ठीक है उत्ति जैंजर्न यह हमारे संख्या में चार है इसके उच्परण के समय जीप का पूरा इस पर्स, मुखे के किसी विसेज भाग के साथ नहीं होता. छैक कोई विसेज भाग इसके साथ नहीं जोडता है. जैसे यारालावा, कहीं भी जीव हमारे उसको छूती है. तो यह है आपका अंतस्त व्यंजन इसके बाद तीसरा है आपका ऊश्मे व्यंजन यानि इस व्यंजन को बोलते समय हमारे मुख के अंदर से गरम स्वास गरम हवा बाहर की तरफ निकलती है यानि गर्मी पैदा होती है क्योंकि जब हम इन स्वर्णों को बोलते हैं तो क्या हो तो आपके मुख से गरम हवा बहर की तरह निकलती है ऊसे व्यनजन वेसे शिर्ण में चार होते हैंी इसके अत्रिक्त देखे उस्चिप्त व्यंजन है उनको अधिक्यों भी हम कहते हैं यह संख्या में दो होते हैं इनका उचारण करते समय जीप कर जो नोख होता है वो उपर तालू को छूता हुआ जटके के साथ बाहर छोड़ता है जैसे ड़ ठीक है इसको भी आप बोलके देखिएगा आपको सारा कुछ समझ में आएगा अब देखिए संयुक् व्यंजन नहीं है यह दो व्यंजनों के मेल से बने हैं जैसे कधन सचा बन गया ताधन रा त्रा बन गया जाधन इया ग्या बन गया श्राधन रा श्रा बन गया संयुक्त व्यंजन भी आपके चार है इसके बाद देखिए धुत्य व्यंजन एक जैसे दो व्यंजनों का प् ना, इसमें एक आधा ना है, दूसरा पूरा ना है, हाला दो एक जैसे व्यंजन है ना, दोनों ना है, एक आधा है और एक पूरा है, इसलिए ये क्या हो जाएगा, धूति व्यंजन, मक्का, इसमें भी दो, एक जैसे का है, एक आधा, एक पूरा, इसी तरीके से पत्ता, लड संयुक्ताक्षर किसे कहते हैं दो अलग अलग ब्यंजनों के मिलने से बने अक्षर को हम क्या कहते हैं संयुक्ताक्षर संयुक्त होकर जो अक्षर बनता है उसे हम संयुक्ताक्षर कहते हैं जैसे कधनता आधा का और टा तो क्या हो जाएगा रक्त कक्त बोलेंगे जैसे आधावा और या तो क्या हो जाएगा व्याए व्याभाद पाधन या प्या प्यार साधन पाधन या क्या क्यारी माधन पाधन पाधन संपोण तो इस तरीके से आप थोड़ा सा इन शब्दों का उचारन करेंगे इन वाक्यों का उचारन करेंगे इन शब्दों का उचारन करेंगे वर्णों का उचारन करेंगे तो आपको सारी परिभासाइं बिल्कुल क्लियर हो जाएंगी क्योंकि अगर यह क्लास में होता तो हम आपस इसका उच्चारान घर पर करेंगे तभी आपको सारी चीज़े इसमें समझ में आ जाएंगे अगर कोई चीज़ समझ में नहीं आती तो फिर मुझसे पूछेगा मैं बताऊंगे इसके बाद देखिए आपने क्या सीखा वर्ण भासा की सबसे छोटी काई होती है वर्णों का विवस्थित समू वर्ण माला कहलाता है स्वरों को तीन भागों में बाटा गया है हरस्व दीर्ग और प्लोत व्यंजन को तीन भागों में बाटा गया है इसपर्स व्यंजन अंतस्ति व्यंजन और उसमें व्यंजन इसके बाद देखिए आपके इसकी कुछ एक्सरसाइज सबसे पहले सही विकल्ब भाषा की सबसे छोटी एकाई वर्ण कहलाती है स्वर होते हैं 11 जिन अकिन स्वरों के उच्छारण में कम समय लगता है तो हरस्वर दूति व्यंजन है मां और मां आधा मां और पूरा मां आधाता और पूराता ठीक है फिर इस पर्स व्यंजन संख्य में होते हैं 25 ठीक है खाली स्थान देखिए हरस्वर में सबसे कम समय लगता है पुलत स्वर में सबर है एक अनुस्वार का उच्छारण नाक से होता है उस में व्यंजनों के उच्छारण में मुह से उश्मा निकलती है विच्छेद का अर्थ होता है अलग करना पहले खाली में सब्सक्राण में अलुसरे में एक तीसरे में अनुस्वार चोथे में उच्मा पास में में विच्छेद है ड़ प्रक्तिश ने गलत है स्वरों के परिवर्तित स्वरूप को मात्रा कहते हैं सही इसके बाद देखिए चाव अच्छा दो मतब कहना चिए दृति वेंजन जो है वह आपको शब्द बनाने हैं जैसे कच्छा शक्र चम्मज खटा अड़ा पल्लाव तो यह सारी चीजे आपको पुस्तक में जैसे मैं वैसे ही लिखना इसके बाद लेकिए संयोग्त ब्याजरो से दो दो शब्द बनाईये जैसे कच्छाґ चासे कच्छा चट्री त्रासे घ्याश्वल प्रिनेत्र ग्यां से ज्यानी ज्याथा सेश्रम के इसके बाद लेकिए तिऩिए गय उच्चित अनुस्वार और आनुन आख आनुनाशिक सुन्दर अनुस्वार सिंग अनुस्वार अंतर अनुस्वार हंस आपका अगर हंस लिखेंगे तो आपका अनुस्वार है और हंस लिखेंगे तो अनुनाशिक है मंत्र अनुस्वार व्यंजन अनुस्वार इसके बाद देखें जोड़ी मिलाना है इसपर्स प्रश्नों के उत्तर है तो मैंने पुस्तक में लिखने हैं आपको कौपी पे प्रश्नों के उत्तर लिखने हैं ठीक है जा नंबर से जो प्रश्णों के उत्तर है यह आपको सभी कॉपी पे लिखने बागी सारे प्रश्णों के उत्तर आपको पुस्तक में ही करना है तो देखे पहला प्रश्ण वर्ण किसे कहते हैं उत्तर है भाषा की वह छोटी से छोटी ध्वनी जिसके टुकड़े नह प्रश्णों के इसके बाद मात्रा किसे कहते हैं उत्तर है स्वरों के परिवर्टित स्वरूप को मात्रा कहते हैं प्रश्ण पाच्वा व्यंजन का क्या अर्थ है इन्हें कितने भागों में बाटा गया है उत्तर है जो वर्ण स्वर की सहायता से बोले जाते हैं उन्हें व्यंजन कहते हैं इन्हें तीन भागों में बाटा गया है इसपर्ष व्यंजन अंतस्त व्यंजन और उस्म व्यंज को सयोगति वियंजन कहते हैं संख्या में चार होते हैं चछत्र ज्न और श्रा स्वारिक वाल ठीकिश्ष तो केवल प्रश्णो के ऊतरे एक दो तीन चार 5-6 प्रश्णो के उततर आपको कॉपी पे करने हैं जो भी तारिक आपको बताई जाती इसमें भीजना है और अधि कोई समझ में नहीं आता तो आप मुझसे पूछ लीचेगा धन्यवाद